नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar आजकल विपक्षी एकता बनाने की कोशिश कर रहे हैं। उसके लिए मीटिंग भी निर्धारित की गई है, 20-20 पार्टियों को बुलाया भी जा रहा है, विपक्ष को एकजुट करने की तैयारी चल रही है। लेकिन अपने आप को ईमानदार सुशासन बाबू कहलाने में लगे Nitish Kumar के खिलाफ एक बड़ा खुलासा हुआ है, क्योंकि Nitish Kumar के खिलाफ इस बार पहली बार एक बड़े घोटाले 1600 करोड़ रुपए के घोटाले का आरोप लगा है। यह आरोप ऐसा है जिसमें सीधे Nitish Kumar के घर में जांच की आंच पहुंचने वाली है, क्योंकि इस घोटाले में JDU का एक सांसद ही नहीं शामिल है, बल्कि Nitish Kumar का चहेता शामिल है, जिसे उन्होंने पिछली बार लोकसभा चुनाव के समय में जो टिकट दी थी उस पर भी कंट्रोवर्सी हो गया था और यह मामला लंबे समय से चल रहा है। यही नहीं, नियम में जो फेरबदल की गई है, सुप्रीम कोर्ट में इसके खिलाफ दायर है मामला, सुप्रीम कोर्ट इस पर सुनवाई कर रहा है, लेकिन फिर भी सारे नियम कायदे कानून को ताक पर रखकर 1600 करोड़ का टेंडर Nitish Kumar ने दे दिया, और वो भी अपने चहेते सांसद के नजदीकी व्यक्तियों वाला, उनके बेटे, उनके साले की कंपनी को, जिसके कारण बिहार में विस्फोटक स्थिति है और Nitish Kumar के ऊपर इस्तीफे का दबाव बना हुआ है कि विपक्ष की मीटिंग से पहले Nitish Kumar को इस्तीफा देना पड़ेगा मोरल ग्राउंड पर, क्योंकि इसी मोरलिटी के बाद Nitish Kumar हमेशा करते रहे हैं। यहां तक कि जब JDU चुनाव हार गई थी, जब भारतीय जनता पार्टी के साथ पहली बार गठबंधन टूटा था और चुनाव हारने की मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हुए Nitish Kumar ने इस्तीफा दिया था और जीतन राम मांझी को सीएम बनाया था। लेकिन यह मामला तो भ्रष्टाचार का है और इसमें भ्रष्टाचार के तार Nitish Kumar तक जुड़े हैं और सारे सबूत सामने हैं कि यह बड़ा घोटाला है। इसमें Nitish Kumar की पार्टी को 1600 करोड़ में से कम से कम 3 से 500 करोड़ के बीच रकम दी गई है और Nitish Kumar के पास भी ये पैसा गया है, जिसके सबूत सामने दिखाई पड़ रहे हैं, दस्तावेजों में प्रमाण है और एक एक दस्तावेज ये बताता है कि Nitish Kumar इस बार भ्रष्टाचार में बुरी तरीके से फंस गए हैं। यह है बिहार के एम्बुलेंस घोटाले का, जिसमें इमरजेंसी एम्बुलेंस सर्विस यानी आपातकालीन इमरजेंसी में जो एम्बुलेंस सर्विस बिहार सरकार मुहैया कराती है उसका एक कॉन्ट्रैक्ट था और ये जो आपातकालीन एम्बुलेंस है वो फ्री सेवा देती है, किसी भी हॉस्पिटल से, किसी भी सरकारी अस्पताल से या प्रेग्नेंट वोमेन के लिए जब भी कोई इमरजेंसी सिचुएशन क्रिएट होती है, आप 102 नंबर डायल करें और एंबुलेंस आपके दरवाजे पर आएगी, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको हॉस्पिटल तक पहुंचाएगी। इस योजना का नाम दिया गया है और इसमें यह प्रोवाइड किया गया है। लेकिन इसमें जिस कंपनी को टेंडर दिया गया है वो कंपनी है जहानाबाद के सांसद चंद्रवंशी का। और चंद्रवंशी की कंपनी में जिस तरीके से इसको टेंडर देने के नियम कानून है जो तोड़ मरोड़ कर पेश किए गए, उसी से सवाल उठ रहा है और रिपोर्ट सामने आई है। इंडियन एक्सप्रेस जैसे अखबार ने पूरे के पूरे इस मामले को एक्सपोज किया है, जिसकी जांच अब सीबीआई और ईडी के हवाले होगी, क्योंकि यह मामला सुप्रीम कोर्ट में भी लंबित पड़ा है गर्मी की छुट्टियों की वजह से। और ये कैसे ये पूरा का पूरा घोटाला फ्रेम किया गया है, इसके भी प्रमाण हैं, क्योंकि 1600 करोड़ का जो ये contract दिया गया है ये लंबे समय से है। 2017 में भी इस कंपनी को contract दिया गया था और जब ये 400 करोड़ का उस समय का contract दिया गया था एंबुलेंस सर्विस के लिए, तो उस समय भारतीय जनता पार्टी और Nitish Kumar की सरकार थी, janata dal united की। उसके बाद 2022 में राष्ट्रीय जनता दल के तीन नेताओं ने, जिसमें भाई वीरेंद्र भी शामिल थे, इन लोगों ने उस समय के जो हेल्थ मिनिस्टर थे मंगल पांडे, उनको एक लेटर लिखा था कि ये जो contract मिला है गलत है, क्योंकि इसमें जो सांसद हैं उनके परिवार के लोग शामिल हैं और ये पूरी की पूरी कंपनी जो है PDPL यानी Pashupatinath Distributors Private Limited, इसमें चंद्रवंशी के परिवार के लोग ही बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में शामिल हैं। और पूरे सीधे तौर पर यह दिखाई पड़ रहा है कि Nitish Kumar ने यह सारा contract दिलवाया है, जिसमें भारतीय जनता पार्टी ने जांच की बात भी की थी, क्योंकि यह मामला भारतीय जनता पार्टी का नहीं था, सीधे Nitish Kumar का था। लेकिन अगले ही महीने अगस्त में सरकार बदल गई, क्योंकि Nitish Kumar ने भारतीय जनता पार्टी के से गठबंधन तोड़ लिया और फिर ये खेल बदल गया। Nitish Kumar के साथ आरजेडी चली गई और भारतीय जनता पार्टी ने जो आरोप लगाए उसके बाद हाई कोर्ट में मामला गया, हाई कोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट में मामला गया है और सुप्रीम कोर्ट में इस पर सुनवाई हो रही है। लेकिन आनन फानन में Nitish Kumar ने यह contract 1600 करोड़ का जो है वो PDPL को दे दिया और PDPL को 2125 एंबुलेंस संचालित करने की जिम्मेदारी दी गई। उसके लिए 1600 करोड़ रुपए दिए जाएंगे और ये contract 5 साल का है और 5 साल के बाद contract में एक और चेंज किया गया है कि 5 साल के बाद इसे 3 साल के लिए और एक्सटेंड किया जा सकता है, यानी कि Nitish Kumar ने आगे भी तैयार कर लिया है कि जब उनकी सरकार बिहार में नहीं रहेगी तो भी इसे पांच साल के बाद अगले तीन साल और कॉन्ट्रैक्ट मिल जाए और आठ सालों तक इस 1600 करोड़ के अगले रिन्यूअल के समय भी इसे पैसा मिलता रहे JDU को और फिर Nitish Kumar के खाते में पैसा जाता रहे। यह बड़ा घोटाला कैसे हुआ? क्योंकि जो प्रपोजल दिए गए थे इसमें रिक्वेस्ट ऑफ प्रपोजल वो दिए गए थे एक साल पहले, और जब अप्रैल में प्रपोजल दिए गए, रिक्वेस्ट दिए गए प्रपोजल का, तो उसके बाद भी इसमें चेंजेज हुआ, क्योंकि उस समय ये नियम बनाया गया था कि जो भी कंपनी को ठेका दिया जाएगा उसके पास कुछ सुविधाएं होनी चाहिए, यानी लगभग 2018-19 से, क्योंकि उस समय इन्होंने ये तैयार ही किया था कि कोई बाहर की कंपनी आएगी, अगर बिहार से बाहर की कंपनी आए या फिर दूसरी कंपनी बिहार की जिसके पास ये एक्सपीरियंस नहीं है, तो फिर PDPL के पास ही ये ठेका जाएगा। इसलिए 2018-19 के बाद से तीन साल का एक्सपीरियंस हो 750 एम्बुलेंस चलाने का, उसमें 50 एम्बुलेंस ऐसे हो जिसमें एडवांस लाइफ सपोर्ट सिस्टम हो और इसके साथ ही इसमें कॉल सेंटर की सुविधा भी हो। उस कंपनी को एक कॉल सेंटर चलाना जरूरी है जिसमें 75 लोग रहें, यानी कि 75 सीट वाले कॉल सेंटर भी जरूरी है। लेकिन जब प्रपोजल गया और उस प्रपोजल में पता चला कि PDPL के पास तो ये सारी खूबियां है ही नहीं, वो इस ढांचे में शामिल नहीं होता है, तो इसको तोड़ मरोड़ के पेश किया गया, फिर से इसमें चेंज किया गया और जो 50 लाइफ सपोर्टिंग एडवांस एम्बुलेंस की बात की गई थी उसको घटाकर 40 कर दिया गया और 75 सीटों वाले जो कॉल सेंटर की बात थी उसे घटाकर 50 कर दिया गया, क्योंकि प्रपोजल दो दिए गए थे उसमें PDPL के पास केवल ऐसे कॉल सेंटर हैं जहां 50 इंप्लाई ही था, उससे पहले के जो कॉल सेंटर चला रहा था उसमें। इसलिए पहला तो यही चेंज किया गया और उसके बाद आनन फानन में इसे कॉन्ट्रैक्ट दिया गया, क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्ट 2017 उसके बाद से चलता रहा है। इसलिए Nitish Kumar के ऊपर यह सवाल उठा कि जो कंपनी है उस कंपनी के पहले बारे में जान लीजिए और उसके बाद आप बताइएगा कि क्यों आपको यह ना कहा जाए कि Nitish Kumar इसमें पूरी तरीके से इन्वॉल्व हैं, क्योंकि PDPL के जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हैं उसमें शामिल जो हैं वो चंद्रवंशी जो जहानाबाद के सांसद हैं उनके एक बेटे यानी सुनील कुमार, सुनील कुमार उनके बेटे हैं और इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में हैं। दूसरा, सुनील कुमार की पत्नी नेहा रानी भी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में है और तीसरा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का जो मेंबर है वो चंद्रवंशी के दूसरे बेटे जितेंद्र कुमार की पत्नी मोनालिसा है। यही नहीं, उनके ब्रदर इन लॉ जो योगेंद्र प्रसाद निराला हैं उस वो भी इस कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के मेंबर हैं। यानी पूरी तरीके से ये एक परिवार की कंपनी है जो खुद चंद्रवंशी इसमें शामिल तो नहीं है, लेकिन अपने बेटे, अपने बहू, अपने साले के हिसाब से इस कंपनी को चलाते हैं और इसको 1600 करोड़ का ठेका दिया गया है। जबकि इस पर जब बातचीत चली थी तो इसके लिए जो नियम बदले गए हैं उस पर सवाल भी उठाया गया था और अब जबकि सवाल उठाया जाने लगा, हाई कोर्ट में मामला गया, अब सुप्रीम कोर्ट में गया, तो सुप्रीम कोर्ट में अटॉर्नी जनरल की राय मांगी गई है। और इसी समय चूंकि वैकेशनल बेंच बैठा हुआ है, गर्मी की छुट्टियां थी, तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि गर्मी की छुट्टी के बाद ही हम इसे आगे बढ़ाएंगे। लेकिन इसी बीच बिहार के हेल्थ मिनिस्ट्री ने एक नया खेल कर दिया। उसने एक और नए तरीके से बताया कि हमें बहुत नुकसान हो रहा है। उसने नोटिफिकेशन निकाला कि पर डे ढाई करोड़ का नुकसान बिहार सरकार को हो रहा है कंपनी को ठेका न देने के कारण, इसलिए जो सबसे लोएस्ट बिडर है उसी को दे दिया जाए, क्योंकि लोएस्ट बिडर जो बताया ही गया था पहले कि PDPL का ही होना चाहिए और उसको तो प्रपोजल जो दिया गया है उसके तरफ से उसको कई बार बदला भी जा सकता है, क्योंकि पिछली बार जब यही ठेका मिलना था तो उस समय एक सम्मान फाउंडेशन भी सामने आ गई थी। सम्मान फाउंडेशन को भी यह ठेका चाहिए था और जब उसने बिडर बनने की कोशिश की तो उसी समय ये जो PDPL है उसके साथ गठजोड़ कर लेता है, सम्मान फाउंडेशन के साथ पार्टनरशिप करके एक ही बिडर रह जाता है। इसलिए पिछली बार भी इसको ठेका मिल गया था, लेकिन इस बार हुआ थोड़ा सा उल्टा और सम्मान फाउंडेशन जो PDPL के साथ काम कर रही थी उसने एक अलग अपना गठजोड़ बना लिया, कंसोर्टियम बना लिया। उसने बीबीजी नाम की एक कंपनी के साथ पार्टनरशिप की जो मुंबई की कंपनी है। उसके साथ ही दो और कंपनियों को जोड़ लिया और वो था जिक्वेटा और वो मुंबई की कंपनी है, और तीसरा एक और आरवीजी की कंपनी थी जो सिकंदराबाद की कंपनी है। यानी कि इन चार कंपनियों ने बिड डाला और PDPL के विरोध में इन लोगों ने अपना रिक्वेस्ट भी दिया प्रपोजल का, लेकिन अब चेंज करने की बात थी, इसलिए इन लोगों के प्रपोजल को देखा गया, इन कंपनियों के प्रपोजल को देखा गया कि क्या-क्या लूप हॉल्स इसमें हो सकते हैं और उस लूप हॉल्स के आधार पर ये पूरा का पूरा जो नियम कानून था इसमें जितने क्लॉजेस थे उसमें एक एक करके बदलाव किया जाना लगा। और पहला बदलाव जो किया गया कि एक्सपीरियंस देखो कि किस कंपनी को कहां कहां एक्सपीरियंस है, और उस एक्सपीरियंस में अगर पहले का एक्सपीरियंस इन लोगों के पास था ऑपरेशन का, मैनेजमेंट का, तो उसको दरकिनार करने के लिए एक और चेंजेस किए गए। यानी कि आपके पास जो एक्सपीरियंस है वो 18-19 के बाद लगातार 3 साल का होना चाहिए। ये तो सिर्फ पहले से जो काम कर रही थी बिहार में PDPL उसी के पास हो सकता था। दूसरा, जो कॉल सेंटर की बात की गई, तीसरी जो एडवांस सपोर्ट एंबुलेंस की बात की गई, और चौथी जो कि एकमात्र जो किसी के साथ जुड़े हुए नहीं है बल्कि सिंगल आपके पास अपना 750 एंबुलेंस होना चाहिए। ये सारे के सारे जो नियम बनाए गए वो PDPL के लिए बनाए गए। लेकिन PDPL इसके बावजूद, इस पूरे के पूरे क्लाउजेज चेंज करने के बावजूद उसमें फिट नहीं बैठा। तो जो सोसाइटी बना है बिहार का, हेल्थ सोसाइटी ऑफ बिहार, उसको इसमें जोड़ दिया गया। जो बिहार सरकार की एजेंसी है उसे PDPL के हेल्प करने के लिए साथ में रखा गया। यानी पूरा का पूरा ये जो ड्राफ्ट किया गया उस contract को देने के लिए कि PDPL को ही contract मिले, उसके आधार पर यह कहा जा सकता है कि ये 1600 करोड़ रुपया सीधे janata dal united के खाते में जाने वाली है। और janata dal united के सांसद के परिवार वालों की जो कंपनी है वो उसके परिवार वालों की कंपनी नहीं है, बल्कि NitishKumar एंड एसोसिएट्स की है। इसलिए ये पूरा मामला जो है नीतीश की सरकार की है। और ये भ्रष्टाचार के जो इस बड़े मामले के बाद एक तरफ महागठबंधन में विस्फोट मचा हुआ है, क्योंकि आरजेडी पहले इसके ऊपर सवाल उठा चुकी थी और अब आरजेडी को लग रहा है कि NitishKumar सारा का सारा ठेका अपने पास रख रहे हैं, janata dal united के खाते में तो पैसा जा रहा है लेकिन हमारे पास कुछ नहीं मिल रहा है। इसलिए आरजेडी भी NitishKumar से इस्तीफे की मांग कर रही है, जबकि महागठबंधन की दूसरी पार्टियां जो है Congress, सीपीएम, सीपीआई और सीपीआईएमएल, यानी कि कम्युनिस्ट पार्टियों में तीन और Congress, ये भी अब NitishKumar के ऊपर आरोप लगा रही है कि चुनाव से पहले, एक तरफ हम लोकसभा चुनाव से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कटघरे में खड़ने की कोशिश कर, कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ हमारे पास एक आधार जो था कि NitishKumar एक बेहद ईमानदार आदमी है, उस पर भी अब दाग लग गया है। ये बड़ा घोटाला सामने आया है। इसलिए मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी तो यही कहती है आपकी कि आप इस्तीफा दें और किसी और को सीएम बनाएं और आप विपक्षी एकता के लिए काम करते रहें। लेकिन अब NitishKumar न तो इस्तीफा देने की तैयारी में हैं और न ही इस विपक्षी एकता की मीटिंग को कंटिन्यू करने की, क्योंकि अगर एक काम भी करते हैं तो दूसरा बिगड़ जाएगा। इसलिए नीतीश की सरकार गिराई जाएगी। आरजेडी और दूसरे महागठबंधन की पार्टियों ने साफ तौर पर कह दिया है कि या तो इस contract को वापस कीजिए और उस दाग को मिटाइए या इस्तीफा दीजिए, या फिर विपक्षी एकता की जो बैठक होने वाली है उसको कैंसिल करना पड़ेगा, क्योंकि जितनी पार्टियां हैं वो सब सवाल उठाने लगी है। यानी 1600 करोड़ के इस मामले में NitishKumar ऐसे फंस गए हैं कि या तो वो इस्तीफा देंगे या फिर उनके राजनीति से संन्यास की घड़ी आ जाएगी। और इसी तरह के जो स्थितियां पैदा हुई है वो विपक्षी एकता की मीटिंग के लिए भी एक तरह से ग्रहण लगने वाली है और ये पूरा का पूरा जो खेल चल रहा था वो खत्म होने के कगार पर चल गया है। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।